नमस्ते, प्रणाम आप सभी का, welcome है Manmohi न्यूज में। तो गाइज आज बात करेंगे भोजपुरी इंडस्ट्री का नंबर वन गायक एवं नायक रितेश पांडे जी का बारे में। और रितेश पांडे जी का बारे में एक बहुत ही बड़ा दुख का बात खबर निकल के आ रही है, तो आज इस वीडियो में आप लोग को वही बताने वाला हूं। तो उससे पहले अगर आप इस वीडियो पे नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए ताकि भोजपुरी का हर एक ताजा खबर सबसे पहले और सबसे आगे आप तक पहुंच सके। और अभी तक इस न्यूज को लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कर दीजिए और कमेंट कर दीजिए। और आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को पूरा देखिएगा, तभी आपको पूरा जानकारी मिल पाएगा। तो गाइज आपको बता दें कि रितेश पांडे जी तो अभी तक अश्लील गीत नहीं गाते हैं और उनका शुरुआती दौर से ही उनका सैड सॉन्ग ज्यादा आता है भोजपुरी इंडस्ट्री में। और आपको बता दें कि दर्शक भी काफी पसंद करता है उनका आवाज में सैड सॉन्ग। उसी तरह आपको बता दें कि कुछ दिनों से भोजपुरी कलाकार में क्या हो गया है कुछ समझ में नहीं आ रहा है। और आपको बता दें कि भोजपुरी का बहुत सारे स्टार हैं जो कि अपना अपना खुद का ग्रुप बना के काम कर रहे हैं और इससे क्या फर्क पड़ेगा भोजपुरी इंडस्ट्री में आपको सारे बताएंगे। तो गाइज आपको बता दें कि जब ग्रुप बना के काम कर रहे हैं स्टार लोग तो इससे पब्लिक में तो गुमराह होगा ही होगा, साथ ही साथ कलाकार में भी एक फर्क हो जाएगा। और आपको बता दें कि इससे कहीं ना कहीं भोजपुरी इंडस्ट्री का जो कलाकार है एक होना चाहिए, इससे कहीं ना कहीं बहुत सारा दूरियां बन जाएगी। और आपको बता दें कि कलाकार में दूरी बनेगा ही बनेगा, साथ में जो भी स्टार है उनका फैन है उस समय भी दूरियां बन जाएगा। और आप लोग देखे होंगे कि यूट्यूब में भी काफी गाली गलौज होता है, तो खेसारी लाल के फैंस पवन सिंह जी का गाली दिए, तो रितेश पांडे जी का फैंस प्रमोद प्रेमी यादव जी का गाली दिए। तो ये सब यही कारण है जो कि ये स्टार सब अपने अपने ग्रुप बना के काम कर रहे हैं। तो गाइज मान लीजिए ग्रुप बना के काम कर रहे हैं तो एक हिसाब से अच्छा ही है, जैसे कि अपना मन पसंदीदा इंसान के साथ या आदमी के साथ काम करना बहुत ही अच्छा लगता है और बेटर होता है। लेकिन एक हिसाब से सोचा जाए तो बहुत ही खराब है। और आपको बता दें कि जो भी काम में अभी सबसे ज्यादा कंपटीशन है, जैसे कि हम लोग न्यूज बनाते हैं तो इसमें भी कंपटीशन है, लेकिन काम में कंपटीशन करना चाहिए, अपना काम पे ध्यान देना चाहिए और मेहनत करना चाहिए। लेकिन अब आपको बता दें कि पहले तो भोजपुरी इंडस्ट्री में कंपटीशन ही था, लेकिन अब यहां दुश्मनी पैदा हो गया है। अब आपको बता दें कि कैसे दुश्मनी पैदा हो गया है। तो गाइज आपको बता दें कि रितेश पांडे जी का कुछ दिनों से गाना रिलीज हो रहा है, लेकिन आपको बता दें कि मैं नाम नहीं लूंगा और पता भी नहीं है किस स्टार का फैंस रितेश पांडे जी का जो भी गाना अभी रिलीज हो रहा है उस पे फेक रिपोर्ट कर रहे हैं। और आपको बता दें कि अब रिपोर्ट करने से गाना पे क्या असर पड़ता है और यूट्यूब पे क्या असर पड़ता है। तो गाइज आपको बता दें कि अगर आप जिस गाने पे रिपोर्ट करते हैं तो उस गाने को यूट्यूब ने रिव्यू में ले लेता है, यानी कि आपको बता दें कि उस गाने को रिव्यू में ले लेता है। और आपको बता दें कि रिपोर्ट में लिखते क्या है, जैसे कि ये गाना सेक्सी है, हॉट है, इस गाने से आतंक फैल रहा है, इसीलिए यूट्यूब उसको रिव्यू में ले लेता है। और इसका मतलब है कि अगर ज्यादा से ज्यादा संख्या में उस पर रिपोर्ट करना चालू हो जाएगा तो उस गाने को लास्ट में यूट्यूब डिलीट कर देता है, यानी कि आपको बता दें कि वो गाना डिलीट हो जाता है। तो गाइज आपको बता दें कि ये करने से कहीं ना कहीं आप लोग को आ, कुछ मिलने वाला नहीं है। हालांकि आपको बता दें कि रितेश पांडे जी मजबूर होके अपने फेसबुक पेज पे लाइव आए थे और साफ साफ बोले हैं कि अगर आपको मेरे गाने पे रिपोर्ट करने से घर चल रही है तो मुझे कोई आपत्ति नहीं है, आप रिपोर्ट करते रहिए और मेरा जो चाहने वाले हैं उनसे हाथ जोड़ के विनती है कि मेरा गाना सुनिए और प्यार दुलार आशीर्वाद देते रहिए, बस इतना ही बोले हैं। और आपको बता दें कि रितेश पांडे जी बोले हैं कि मेरे लिए सब एक है और सबका स्वागत है मेरे लिए। तो गाइज आपको बता दें कि कहीं ना कहीं रितेश पांडे जी का विचार बहुत ही अच्छा लगा मुझे। और आपको बता दें कि रितेश पांडे जी का गाना में तो पहले कुछ था वो मुझे मालूम नहीं है, लेकिन अभी देखा जाए तो अश्लील का कोई नाम ही नहीं है। और आपको बता दें कि इससे लगता है कि रितेश पांडे जी का ही सिर्फ असर पड़ रहा है, तो ये गलत बात है। मान लीजिए अगर आप खेसारी लाल यादव जी का फैंस है या फिर पवन सिंह जी का फैंस है, प्रमोद प्रेमी यादव जी का फैंस है, निरहुआ जी का फैंस है, और आप लोग अगर रितेश पांडे जी का गाने पे फेक रिपोर्ट कर रहे हैं तो हो सकता है रितेश पांडे जी का फैंस भी आपके स्टार जो खेसारी लाल है, पवन सिंह जी है, हालांकि मान लीजिए उनपे अगर कमेंट करने लगेगा तो क्या होगा, उनका भी तो गाना डिलीट होगा। तो इससे लगता है कहीं ना कहीं भोजपुरी इंडस्ट्री का एक बहुत ही बड़ा नुकसान होगा और इससे बहुत ही बड़ा घाटा होगा भोजपुरी इंडस्ट्री का। तो अब मेरा इस पे एक ही बात है कि इस पे जल्द से जल्द आप लोग निगरानी कीजिए और भोजपुरी को बचाइए। हालांकि आपको बता दें कि अब भोजपुरी मुझे लगता है कि शायद बहुत दिन तक नहीं टिक पाएगा। अब जो ये स्टार है वही एक आपस में मिलके नहीं रह रहे हैं तो भोजपुरी आगे बढ़ेंगे कैसे, ये भी आप सोच लीजिए। तो गाइज आप अगर इस न्यूज को देख रहे हैं तो आप लोग के अगर मन में चलता होगा कि ये जो बोल रहे हैं ये रितेश पांडे जी का सपोर्ट कर रहे हैं, तो ये गलत बात है, क्योंकि हम लोग भोजपुरी को एकजुट करने में लगे हुए हैं और भोजपुरी को बचाने में लगे हुए हैं। तो गाइज आप लोग भी इस चीज का विरोध कीजिए और ये गलत बात है, ये ऐसा नहीं करना चाहिए। आप लोग भी इस चीज को आवाज उठाइए और भोजपुरी को बचाइए। और आज का न्यूज यही था, और ये न्यूज कैसा लगा आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा। और भोजपुरिया खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए। और मिलते हैं दूसरे न्यूज में। बाय बाय, नमस्ते, प्रणाम।